हेलो बच्चों, मैं शशि चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर से अपने YouTube channel study with Chandra में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, जैसा कि आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है अध्याय तीन। क्या है? ये है अध्याय तीन और अध्याय का जो टॉपिक है वो क्या है? तुम कितना वजन उठा सकते हो। वजन का मतलब होता है बच्चों बोझ, ठीक? तुम कितना बोझ या वजन या भारी बोझा उठा सकते हो। तो बच्चों, ये जो आपकी गणित की जो पुस्तक है, गणित का जादू, कक्षा दो की, उसका पार्ट तीन है। कौन सा है? पार्ट तीन। तो आज हम इसको पढ़ेंगे और समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले बच्चों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल जाए और वीडियो को लाइक भी करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय, तुम कितना वजन उठा सकते हो। तो बच्चों, सभी अपने घर में कुछ ना कुछ काम करते हैं बच्चे, और स्कूल में भी कुछ ना कुछ मैम काम बताती हैं, कभी किताबों को मंगाती हैं, कभी कुछ कभी कुछ, और घर में भी आप अपनी मम्मी की या पापा की या बड़े भाई बहनों की मदद करते हैं, तो कुछ ना कुछ तो बोझ उठाते हैं ना आप। तो आज इसी टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे और समझेंगे। सबसे पहले एक कहानी दी गई है, उस कहानी को आज हम पढ़ेंगे। चालाक गधा और भारी बोझा। क्या है? चालाक गधा और भारी बोझा। संदीप के पास एक गधा है। वह रोज अपनी पीठ पर नमक की बोरियां ढोकर बाजार ले जाता है। बाजार जाने के रास्ते में उन्हें एक नदी पार करनी पड़ती है। ये बनी हुई है बच्चों नदी, और ये क्या है? ये है नमक की बोरी। एक दिन नदी पार करते हुए गधा फिसल कर नदी में गिर गया। ये देखो, यहाँ आप देखो, ये गधा जो है ये नदी में गिर गया। ठीक है, जब वह उठा तो उसे बोरी काफ़ी हल्की लगी। यानी कि किसकी बोरियां रख रखी थी उसने अपनी पीठ पर? नमक की बोरियां। किसकी? नमक की बोरियां। और जब वो नदी में गिरा, उसका जब पैर फिसला गधे का, तो वो जो नमक की बोरी थी वो क्या हो गई? हल्की लगी। कब? जब वो नदी में से उठकर बाहर निकला।
तुम भी सोचो कि बोरी इतनी हल्की क्यों लगी? गधा मन ही मन बहुत खुश हुआ। इससे उसे एक बात भी सूझी। अगले दिन नदी पार करते हुए चालाक गधे ने नदी में डुबकी लगाने की सोची। ठीक है मतलब जब गधा नदी में उसका जब पैर फिसला, जब उसकी पीठ पर नमक की बोरी जो है वो रखी हुई थी तो उसका पैर फिसल गया। और जब वो नदी में से बाहर निकला तो देखा नमक की बोरी तो उसमें नमक था ही नहीं बच्चों, क्यों? सारा नमक पानी में घुल गया था और बोरी खाली हो चुकी थी, इसलिए गधे को बोरी क्या लगी? हल्की लगी। ठीक है, गधा बहुत खुश हो गया। और अगले दिन क्या हुआ, उसने फिर सोचा कि आज फिर नदी में बैठ जाता हूँ तो क्या होगा कि मेरा जो पीठ पर रखा हुआ बोझा है वो हल्का हो जाएगा। ठीक, तो उसने फिर से डुबकी लगाने के लिए सोचा। इस बार संदीप को गधे की चालाकी समझ में आ गई। मतलब जो संदीप था, गधे का मालिक, वो जो लड़का, उसको समझ आ गया कि गधा जो है वो जानबूझकर चालाकी करने की सोच रहा है। तो इसने क्या सोचा संदीप ने, मुझे इसे एक सबक सिखाना चाहिए। अगले दिन संदीप ने नमक की जगह बोरी में ढेर सारे ऊनी कपड़े भर दिए। सोचो तो गधा जब इस बार नदी में डुबकी लगाएगा तो क्या होगा और क्यों? बच्चों, जब गधा इस बार नदी में डुबकी लगाएगा तो क्या होगा, वो जो ऊनी कपड़े हैं वो पानी को सोख लेंगे और वो क्या हो जाएँगे, भारी, जिससे कि गधे की पीठ पर रखा हुआ बोझ, मतलब जो ऊनी कपड़े हैं वो भारी हो जाएँगे। अब आप ये काम अपने घर में अपनी मम्मी के साथ करके देखना। क्या करके देखना कि जब आप नमक पानी में डालेंगे तो नमक घुल जाएगा, और जब आप किसी कपड़े को या ऊनी कपड़े को पानी में डालेंगे तो पहले तो कपड़ा हल्का होता है, लेकिन जब आप उसको पानी में डालेंगे तो वो उसका वज़न बढ़ जाएगा और वो भारी हो जाएगा। ये काम आप ज़रूर करें अपनी मम्मी के साथ, जिससे कि आपको पता चलेगा कि हल्का और भारी जो होता है वो कैसे सामान अपना वज़न घटा और बढ़ा लेता है, जो कि उसके गधे के दिमाग में आइडिया आ रहा था। राजू सीसा पर झूलना चाहता है। देखो बच्चों, ये जो झूला है पार्क में जो लगा होता है इस तरीके का झूला, इसे बोलते हैं सीसा। कौन सा झूला? सीसा झूला। ठीक है, तो राजू को सीसा पर झूलने के लिए एक साथी की ज़रूरत है, क्योंकि अगर राजू अकेला बैठा रहेगा तो बस वो इधर की तरफ उसका वजन ज़्यादा रहेगा तो वो नीचे को रहेगा झूला, और इधर की तरफ से ऊपर की तरफ उठ जाएगा झूला हल्के की वजह से। ठीक है, अब देखो, रानी राजू की मदद करने आती है। ये रही रानी। फिर भी राजू सीसा पर नहीं झूल सकता। क्यों? क्योंकि राजू का बोझ ज़्यादा है और रानी का हल्का है, इसीलिए रानी तो ऊपर को उठ गई है और राजू ज़मीन पर उसका झूला लग गया। क्या तुम बता सकते हो क्यों? सही उत्तर पर गोला लगाओ। अब देखो यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन, इस पर गोला लगाओ। राजू रानी से भारी है या हल्का है, बताओ जल्दी। अब देखो अभी मैंने बताया ना, राजू भारी है इसीलिए तो इसका झूला नीचे टच कर रहा है धरती पर, और रानी ऊपर की ओर है क्योंकि ये हल्की है। तो हम गोला लगाएंगे, राजू रानी से भारी है। ठीक है, अब आगे देखते हैं बच्चों। असलम उनकी मदद करने आता है। चित्र देखो, ये रही रानी, ये रहा राजू और ये कौन है? असलम। तो असलम क्या करता है? रानी की मदद करने आता है। क्यों? क्योंकि जो रानी है वो ऊपर की तरफ उठी हुई थी। अब जब असलम और रानी दोनों एक तरफ बैठ गए तो देखो राजू ऊपर को हो गया और ये जो असलम और रानी है ये धरती पर टच हो गए क्योंकि ये दोनों भारी हैं। क्या तुम बता सकते हो कि राजू की तरफ से झूला अब ऊपर क्यों गया? बताओ, रानी और असलम राजू से भारी हैं या हल्का है? तो बताओ, रानी और असलम क्या है? राजू से भारी हैं, इस पर गोला लगेगा। ठीक है, अब आगे, अच्छा सूझा, मैं अपने साथ अपना थैला रख लेता हूँ। अच्छा सूझा, मैं अपने साथ अपना थैला रख लेता हूँ। ये जो थैला है वो सोचता है कि अच्छा आइडिया आया मेरा दिमाग में, अब क्या करता हूँ, मैं झूले पर अपना थैला रख लेता हूँ। ये देखो, ये रख लिया राजू ने अपना थैला। हमें इस झूले में बहुत मज़ा आ रहा है। क्यों? अब देखो दोनों बराबर हैं। ठीक है, कभी असलम और रानी नीचे जाएंगे तो राजू ऊपर जाएगा, और कभी राजू नीचे जाएगा और असलम और रानी ऊपर जाएगी। तो ये झूले को इस तरीके से झूल सकते हैं। अब आगे, हल्का, भारी या हल्का, दो चीज़ों में से कौन सी सीसा को नीचे की ओर ले जाएगी? उदाहरण देखो, भारी चीज़ को मिलाने के लिए रेखा खींचो। तो सीसा का जो झूला है इस पर बच्चों जो नीचे की तरफ झूले को ले जाती है वो ले जाती है भारी चीज़। देखो ये है तरबूज, ठीक है, और ये है नींबू या खरबूजा मान लो छोटा सा। तो ये जो तरबूज है ये है भारी, किससे? इससे। तो ये क्या करेगा, इस सीसा के झूले को नीचे की ओर ले जाएगा। अब हम देखेंगे कि ये घड़ा और ये बोतल, तो इसमें से झूले को नीचे की तरफ कौन ले जाएगा, हम इस पर निशान लगाएंगे। तो जल्दी बताओ कौन ले जाएगा।
सोचो, घड़ा, क्योंकि घड़ा भारी है तो घड़े को हम यहाँ तक निशान लगाएँगे। अब है दो गिलास और जग। अब बताओ इन दोनों में से कौन ले जाएगा शीशा को नीचे की तरफ? जग। ठीक, अगला देखते हैं। अगला है ये मग्गा और ये बाल्टी। तो बताओ कौन ले जाएगा? ये बाल्टी। ठीक, अब अगला क्वेश्चन, जो हल्की चीज़ें हैं उसमें रंग भरो। अब हल्की चीज़ें क्या हैं बताओ जल्दी। एक तो ये फुटबॉल है और एक ये टेनिस बॉल है। तो जो टेनिस बॉल है ये हल्की है, आप इसमें कलर कर देना। ठीक, अब देखो ये है स्कूल बैग और ये है ज्योमेट्री बॉक्स यानी ज्यामिति बॉक्स, तो आप इसमें भी कलर कर देना। ठीक है, अच्छे से सुंदर से आप अपने मनपसंद का कोई सा भी कलर भर सकते हैं। अब आगे छोटू और छोटू बंदर और गाजरें। ठीक है, ये है एक कहानी। चिक्की और मिक्की खरगोश को एक थैला मिला। ये है चिक्की, ये है मिक्की। इन दोनों को क्या मिला? एक थैला। चिक्की और मिक्की कौन है? दो खरगोश। कौन सा थैला मिला? उसके अंदर गाजरें थी। ये देखो, ये रही गाजरें। ठीक है, और ये कौन है? ये है बंदर राजा। चिक्की और मिक्की लड़ने लगे। अब देखो यहाँ पर ये दोनों लड़ रहे हैं। कौन? चिक्की और मिक्की। मैं बड़ी गाजर लूँगा। ठीक है, नहीं मैं बड़ा हूँ इसलिए मैं बड़ी गाजरें लूँगा। बंदर ये सब सुन रहा है। ठीक, अब आगे छोटू बंदर उनकी मदद करने आया। हम दोनों गाजरों को बराबर बांटना चाहते हैं, लेकिन कुछ गाजर बड़ी है और कुछ छोटी, हम इसका क्या करें? अब क्या करें, गाजरों को कैसे बांटें? चिक्की और मक्की चाहते हैं कि बंदर उनकी मदद करे और वो गाजरों को बराबर हिस्सों में बांट दे। क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? किसने कहा? बंदर ने। ठीक, तो छोटू बंदर उनकी मदद करने के लिए कुछ लेकर आया है। अब देखो यहाँ पर छोटू बंदर जो है कुछ लेके आया है, लेकिन यहाँ तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? यहाँ पर हमें बनाना पड़ेगा वो चित्र जो छोटू बंदर लेकर के आया होगा। किस लिए? इन चिक्की और मिक्की की गाजरों को बराबर बांटने के लिए। तो बताओ जो गाजरें हैं वो बराबर हम किससे बांट सकते हैं? बताओ जल्दी। तराजू से। तो हम यहाँ पर बनाएंगे तराजू का चित्र। किसका बच्चों? तराजू का चित्र। ठीक है, तो तराजू का चित्र बनाने के लिए आप इस तरीके से तराजू को बना लें। ठीक, ये ये बन गया तराजू का चित्र और यहाँ पर एक कांटा। ये रहा कांटा जो कि हमको बताएगा कि तराजू बराबर, गाजर जो है वो बराबर तौली जा रही हैं या नहीं। ठीक है तो आप भी इस तरीके से एक चित्र तराजू का अपनी पुस्तक में बनाएँगे। ठीक, अब आगे आगे देखते हैं क्या है। ये लिखा हुआ है, अंदाज़ा लगाओ कि छोटू बंदर चिक्की और मिक्की की मदद के लिए क्या लाया। बंदर के हाथ में उस चीज़ की तस्वीर बनाओ। तो अभी हमने बनाई ना, क्या बनाई? तराजू। ठीक है, अब आगे पता करो तुम्हारे माता पिता परिवार के लिए गाजर खरीदते हैं। एक बार में वे कितनी गाजर खरीदते हैं? सब्जी वाला गाजर कैसे तौलता है, बताओ जल्दी। तो सब्जी वाला गाजर तौलता है तराजू से। किससे बच्चों? तराजू से। ठीक, और जो हमारे यानी तुम्हारे माता पिता परिवार के लिए गाजर खरीदते हैं, एक बार में कितनी गाजर लाते हैं बताओ जल्दी। तो वो लाते हैं एक किलो। कितनी लाते हैं? एक किलो गाजर। ठीक है, अब आगे, सिमरन कितना उठा सकती है? क्या वजन या भार कितना उठा सकती है सिमरन एक बार में? सिमरन के पिता उसके घर के स्टोर में कुछ सामान रसोई घर में रखना चाहते हैं। सिमरन अपने पिता की मदद करना चाहती है। देखो, ये रहा उनका स्टोर, जहाँ से वो अपना सामान जो है रसोई में रखना चाहते हैं। यहाँ पर क्या सामान है देखो, ये है एक किलो नमक। एक सेकेंड, अभी रुको, अभी दिखाते हैं। अब देखो, एक किलो नमक, दो किलो शुगर यानी चीनी, दो किलो दाल, एक किलो घी, दो किलो तेल और एक ये कनस्तर पाँच किलो चीनी है और यहाँ पर है पाँच किलो आटा। ये रहा पाँच किलो आटा। ठीक है, तो सिमरन जो है अपने पापा की मदद करना चाहती है इस सामान को रसोई में रखने के लिए। तो अब देखो, अंदाज़ा लगाओ सिमरन कौन सा झोला उठा सकती है। अंदाज़ा लगाओ कौन क्या उठाएगा। तो अंदाज़ा लगाओ सिमरन कौन सा झोला उठा सकती है, बताओ जल्दी। तो सिमरन इसमें से कौन सा झोला उठा सकती है बच्चों? सिमरन इसमें से उठा सकती है ये दो किलो चीनी का बैग। कौन सा? हम लिखेंगे यहाँ दो किलो चीनी। क्या? चीनी। ठीक, अब अंदाज़ा लगाओ कौन क्या उठाएगा। उसके पिता क्या उठा सकते हैं? ठीक है, उसके पिता उठा सकते हैं पाँच किलो आटा। क्या? पाँच किलो आटा।
ठीक, और उसकी माता क्या उठा सकती हैं? तो यहाँ देखो और क्या सामान है, और है पाँच किलो चावल, ये रहे। ठीक है, तो उसकी माता क्या उठा सकती हैं बच्चों? पाँच किलो चावल। क्या उठा सकती हैं? पाँच किलो चावल। ठीक, अब है उसकी छोटी बहन, उसकी छोटी बहन बताओ क्या उठा सकती है? उसकी छोटी बहन उठा सकती है एक किलो नमक। क्या उठा सकती है बच्चों? एक किलो नमक। तो यहाँ लिखो एक किलोग्राम नमक। अब देखो जो मैंने ये केजी लिखा है ना, केजी, केजी का मतलब होता है के का मतलब किलो और जी का मतलब ग्राम, किलोग्राम। ठीक है, अब आगे, क्या सिमरन इनमें से कोई दो झोले एक साथ उठा सकती है? यदि हाँ तो कौन से? तो देखो हाँ बिल्कुल उठा सकती है सिमरन दो झोले एक साथ। कौन से? एक चीनी का और एक दाल का। ठीक है, तो यहाँ आप लिख दो, यहाँ लिखो हाँ। ठीक, ये हो गया हाँ। फिर लिखेंगे चीनी और दाल का। ठीक है, ये हो गया। तुम कौन से झोले उठा सकते हो? अंदाज़ा लगाओ। तो तुम कौन से झोले उठा सकते हो बताओ? तो तुम भी चीनी और दाल के ही झोले उठा सकते हो। किसके? चीनी और दाल, चीनी और दाल के झोले उठा सकते हो। अब ये देखो चींटी रानी क्या कह रही है, मैं अपने से भारी चीनी का दाना भी उठा सकती हूँ। तो बच्चों जो चींटी होती है, चींटी का जितना वजन होता है खुद का, यानी चींटी का जितना खुद का वजन होता है उससे ज़्यादा वो बोझा उठा सकती है। मतलब चींटी जो है अपने वजन से ज़्यादा बोझा उठा सकती है। अब है जानवरों के चित्रों से उन चीज़ों का मिलान करो जो वे उठा सकते हैं। अब देखो यहाँ पर ये दे रखा है, तो अब मिलान करो। तो बॉल कौन उठा सकता है? ये कुत्ता उठा सकता है। ठीक है, और चीनी कौन उठा सकता है? गधा। और ये लकड़ियाँ का लट्ठा कौन उठा सकता है? हाथी। और ये कौवा क्या उठा सकता है? पत्ता। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो एक बार देखो फिर से बताती हूँ आपको, अलग-अलग कलर से बताऊंगी जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। देखो कुत्ता क्या उठा सकता है? बॉल।
ठीक है, अब देखो, कौवा क्या उठा सकता है? पत्ता। ठीक, और गधा क्या उठा सकता है बच्चों? शुगर। ठीक, और हाथी क्या उठा सकता है? लकड़ियों का लट्ठा। ठीक, तो ये हो गई आज आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट। अध्याय तीन आपका पूरा हुआ। आपको कैसा लगा ये अध्याय, समझ में आया, कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें बच्चों, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें जिससे कि मुझे पता चले कि हाँ, आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छे से समझ में आ रहा है।